ग्लोबल कम्पनियों में छटनी का दौश शुरू आखिर जैन जैड का ही शिकार क्यों नौकरियों से निकाले जाने का सिलसिला भारत सहित दुनिया के तमाम देशों में जारी है अब तक तक तकरीबन डेड़ लाक से जादा वरकर्स को बाहर का रास्ता दिखाया जा चुका है पिछले साल दुनिया की तमाम बड़ी आईटी कम्पनियों ने तकरीबन सत्तर हजार करमचारियों को नौकरी से निकाल दिया था इनमें Google, Amazon, Meta, Twitter और Microsoft का नाम भी शामिल है आलांकी domestic कम्पनियों को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता है जिन्होंने थोड़ी कम संख्या में करमचारियों की चटनी की एक दुखत खबर ये भी है कि अभी हाल ही में वाल डिजनी कम्पनी ने तकरीबन 4000 करमचारियों को बाहर का रास्ता दिखाने के संकेत दिये है लिटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी टेक और एंटेटेन्मेंट कम्पनी में दूसर राउंड की चटनी की प्लानिंग चल रही है दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब किसी की नोकरी अच्छी कम्पनी में लग जाती है मतलब साफ है कि उसकी लाइफ सेट हो चुकी है लेकिन ठीक इसके विपरीत पिछले कुछ मैनों से दुनिया भर की कम्पनियां अपने करमचारियों की बड़े पैमाने पर छटनी कर रही है नोकरीयों से निकाले जाने का ये सिलसिला भारत सहीत दुनिया के तमाम देशों में जारी है अब तक तक तकरीबन डेड़ लाग से जादा वरकर्स को बाहर का रास्ता दिखाया जा चुका है पिछले साल दुनिया की तमाम बड़ी IT कम्पनियों ने तकरीबन सतर हजार करमचारियों को नोकरी से निकाल दिया था इन में Google, Amazon, Meta, Twitter और Microsoft का नाम भी शामिल है बत और उधारन COVID महामारी के बाद इन प्रमुक तकनीकी कम्पनियों में Amazon ने 18,000 वरकर्स, Salesforce ने 8,000 वरकर्स, Microsoft ने 10,000, Meta ने 11,000, Alphabet ने 12,000 वरकर्स करमचारियों को निकाल दिया आला कि domestic कम्पनियों को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता है जिन में थोड़ी कम संख्या में करमचारियों की चटनी की हैरान करने वाली बात ये है कि करमचारियों की जाधता चटनी, IT और स्टार्टप सेक्टर में काम करने वाली कम्पनियों में ही देखने को मिल रही है लोकडाउन खत्म होने के बाद से ग्लोबल मंदी का अंदेशा और मांग में कमी तता आये का संकट इत्यादी कहीं कारण गिनाये जा रहे हैं लेकिन ध्यान देने वाली बात ये भी है कि IT और स्टार्टप सेक्टर ऐसे हैं जहां जादा तर जैन जैड वरकर्स ही काम करते हैं ऐसे में सवाल ये उत्ता है कि इतने बड़े पेमाने पर हो रही चटनी में प्रोफेशनल्स के द्वारा कहीं जैन जैड जनरेशन को बेरोजगारी का शिकार तो नहीं बनाया जा रहा है क्योंकि नौकरी से निकाले जाने के वक्त इनकी जो कमिया बताई जाती है इस से एक साथ कई सवाल पैदा होते हैं इन सवालों का सटीक जवाब पाने के लिए इस वीडियो का दूसरा सेग्मेंट जरूर देखें